रावकला सहर के बसंती करोनी के बिहार सांसकरति परिशत भवन के प्रांगण मेर गर परिवार की ओर से सीमत भागवत कता का आयोजन किया गया नो जन्वरी को विदी विदान अनुष्टान से पूजा अर्षनाकर शाम तीन मजे शियो मंदिर से सोबा यात्रा निकाले गई चार बजे बिहार सांसकरतिक परिशत भवन पर पहुंची इस खता वाचक प्रम्षद्य भागवत बुशन आचारे तराचन साती जी माराज ने परतंदिर महातम की काथा का वन्नन किया बापुडिया आज जो खार करम हुआ है भागवत का स्री भागवत परचार समिती है पिछले 11 साल से रावकला में हम लोग भागवत का परचार करते हैं और गुरुजी के मुखाविन से भागवत का था लोगों को सुनाते हैं यह हमारी जाल से बार्वी साल है नर्ण तिवारी परम पुझ गुरुदय भागवान के सानिद्य में सीधाम बिंदावन से सब लोग आए हैं गुरुदय भागवान के मुखार बिंद्य से दिव शीमत भागवत का भब्यायोजन नहां हुआ है और प्रत्म दिवस्की कथा में भागवत के महात्म की चर्चा गुरुदय भगवान के मुखारबंद से हुई और इसके बाद जो है परत्म इसकंद में अरिक्षि जी के जल्म की कथा पेताम अभीस्म की स्थी जूती सकंदր में सद्यमुर्ण मुक्ति का वशन करते हुए मैंत्रम्ध बिदु हुईती संबाद चतु इसकंद में दुरूब जी का चरत पंचम में जड़वरत जी का चरत और 28 नर्कों का वरण किया और नर्कों से चुटकारा पाने के लिए भगवान के नाम की महमा का गान करते हुए सश्टम सकंद की कथा का शमन कराते हुए गुर्दे भगवान ने और पहला जैसे भक्त को भक्त की रक्षा के लिए दीन बंदू खंबे को फाड़ करके नर्सिंग रूप धार्ण करके आए और अश्टम सकंद में मोहनी भगवान का अवतार शमद्ध मन्थन की कथा लच्मी माता का प्रादुर भाव और नौमें सकंद में जो है गुर्दे भगवान ने बढ़न किया भगवान सी राम जी के जन्म की कथा और सूरिवन्स का प्राद करते हुए दसमिसकंद में समस्त भगवान सी राम सुन्दर की बाल लीलाओं का प्राद में जन्म हुआ और गोकुल में भगवान थोड़ा बड़े हुए बिंदावन में अन्यन लीलाएं की महारास ले करके और फिर मतुरा में आकर कंस का वद करके और द्वार का अधीस ने द्वार का बनाई और महारानी रुक्मनी के साथ में जिनका विवाह संपन हुआ